हालो हाई गुदिबनिंग साथियों गुदिबनिंग आप लोग ठाक है न सब कुछ अच्छा चल रहा है किसी का कोई सवाल कोई परेसानी तो बताईए मेरी आवाज सही आ रही है कि मेरी आवाज क्लियर है अगर है तो हाँ बताईए ओके है सब कुछ अच्छा चल रहा है किसी का कोई सवाल कोई परेसानी तो बताई आवाज थोड़ा सा दब रही है थोड़ा सा रूप जाना भई आवाज थोड़ा सा दब रही न यह चार्जिंग में लगा यार लो अप फिर हो गया ना चार्ज तो है यह 26 मिनट चलेगा चार्ज में तो कैमरा लगाना पड़ेगा एक मिनट आवाज मेरी साही हुई है कि नहीं चलने शुरू करा जाया फिर आज हम लोग पढ़ेंगे वह सेस्फल परमिये क्या पढ़ना है रिमाइंडर थ्योरं आवाज मेरी साही हुई है आवाज साही हो गई है बहुत से बच्चे हमारे साथ जुड़े हैं जैसे कि लकी प्रियांसु आदित्य बाबु जुड़े हुए हैं रिंकु नाब्या धीराज मनोज अनन्या प्रोहिस सचीन दीपू और ब्रज मोहन सिंग धीराज बिटा पढ़ाई कर लो अच्छे से हां तू कमेंट ना करो जैसे कि लकी प्रियांसु आदित्य बाबु जुड़े हैं नाप्या धीराज मनोज अनन्या यार उधर का जो लाइट का जो सिस्टम है न वो मैं क्या बताऊं एक मिनेट थोड़ा सा रुकना आवाज दब रहिए क्या जैसे कि लकी थोड़ा सा रुकना मैं इसको चेंज कर देता हूं कि थोड़ा रुकना कि पुझिन करके देखा नहीं हुआ कि पता नहीं उसमें आता ही नहीं लाइट ठीक है चलें आगे पता ही नहीं चलता भई आपे कि तो लगा है नहीं आगे चल रहा है कि आप इपनिंग थोड़ा सा रुक जाओ यार बहुत डिश्टर भई आज कि आप देखो साही है प्यारे साथियों सबसे पहले मुझे यह बताओ कि सब कुछ अच्छा चल रहा है कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना किसी को कोई परिशान नहीं हो रही तो बताओ नहीं ना हाँ हालो हाँ चल लें आगे बढ़ें बताओ यह थीक चल रहा है ना सब कुछ नहीं ना हाँ हाँ अब आज क्लियर है आगे बढ़ें बैटरी बदल देते हैं यार यह कुछ न कुछ लपड़ा हो जाता भई मैं क्या बता हूं थोड़ा सा रूक जाना आप लोग आदा मिनिट तेरा काम जो है ना बहुत गंदा है तोड़ा सा रूक जाना बस कहीं जाना नहीं कामरा कनेक्ट है तो चली रहा होगा चलो ठीक है बैटरी चार्ज हो रही है सब कुछ ठीक है अब हम आगे चलेंगे किवल पढ़ेंगे बस बाकी कुछ नहीं क्लियर ना एकदम मस्त आप किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी आवाज इनोंने बहुत तेज करके रखा है इसलिए काफी तेज आवाज निकल रही मैं इसे थोड़ा दीमा कर दूंगा अब ठीक है कोई किसी को नहीं होगी बहुत अच्छे समझ में आएगा तो जितने भी हमारे साथी जुड़े हैं फटा फट कमेंट करें कि आप जुड़ गये हैं आपको दिखरा है सब कुछ अच्छा है कितनी असुविदा के लिए माफी चाहते हैं समस्या हैं बहुत सारी हैं यहाँ पर हम तो जो भी साथी हमारे साथ जुड़े हैं सभी को बहुत बहुत दिल से सुक्रिया बिकरम कुमार नयन गेमिंग एजी दीपू सभी जुड़े हैं चलिए आप पढ़ाई करते हैं तो आज आपको पढ़ना है रिमांडर थेवरम यानि सेस्फल पर्मिये महले मुझे कमेंट करके बताओ इसमें कितने बच्चे किताब लिये हैं देखो इंगलिस पोर्षन मैं स्क्रीन पर दिखाऊंगा हिंदी वाला लिखूंगा आप इस स्क्रीन पर देखो इंगलिस में जो बात है वो आपके स्क्रीन पर दिख रही है इसे आप यहां से नोट करते जाओ ठीक है भाई सरवन सरवन जी समझ में आ रही न मेरी बात जो भी हमारे साथ ही हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं कर रहे हैं तो इतने भी खिलाड़ी हैं फटा फट कर लें तो देखिए आप लोगों ने कहीं न कहीं ये पढ़ा हुआ है दिमेंडर थेवरम लेकिन हम इसे थोड़ा सा बिश्तरित आपको क्लियर करेंगे दिमेंडर थेवरम बहुत इंपॉर्टेंट है आपका चैप्टर 2.3 के लिए कल मैंने नहीं पढ़ाया था इसी लिए कि आपको कांसेप्ट नहीं आता है और कांसेप्ट आपको सिखा दिया हुमे तो आज सिर्फ और सिर्फ आपकी कलाव चलेगी साचिन, सुमन देबी प्रितेश, सौरव यादो अवंतिका गुपता अनोज, अंकित सबका कमेंट आ रहा है सब कुछ अच्छा चल रहा है बस अब हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है ठीक है तो सेस्फल पर्मिय है आप सभी को पता है बेटा क्या बोलते है इसे रिमाइंडर थेवरम आप इधर इंगलिस भी लिख लो इसका रिमाइंडर थेवरम ऐसे होता न इंगलिस की कुछ और भी होता है थेवरम सही है न देखिए आप जो इस्क्रीन पर आपको दिखरा पहले हम इंगलिस में बात करेंगे फिर हिंदी में दोनों लेंगोज में सिखाएंगे क्योंकि हमारे जो छात्र हैं वो दोनों लेंगोज के होते हैं इंगलिस और हिंदी दोनों परकार के बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं इस्क्रीन पर आपको दिखरा है लेट पी आफ एक्स पी एनी पॉलिनियमियल आफ डिग्री ग्रेटर देन आफ इक्वल तो वन इसका हिंदी समझना कुछ लोग परिसान होंगे तो बेटा हिंदी में ही मैं पढ़ाऊंगा क्योंकि मुझे इंगलिस आती नहीं है तो मैं थोड़ा थोड़ा कोसिस कर रहा हूं सीखने की मुझे खुद इंगलिस नहीं है चलो हिंदी में इसे क्या बोलोगे आपको पता है हैं मैं बताता हूं देखिए यहां पर आपको जैसे कि लिखा रहावजhoven से मिला मिला के पढ़ना है लेट मतलब होता मान ली जिये क्योंकि हम लोग मिला मिला के ही सिखते हैं पाणना है कि अशरिप आफैक्स एक के अधिक गात यहांकर कोई बहुपध fällt है आप इसे लिखो, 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 लिख रहे हो, English Medium वाले बेटा लिखलो जो स्क्रिन पर दिख रहा इसे पूरा जितने बच्चे CBSC Board के हैं या English Medium के हैं जो इस स्क्रिन पर दिख रहा इसे लिखलो मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूं किसे लिख लो जल्दी से वोसे बढ़ा करूँगा तो हिंदी वाले ने लिख पाएंगे बढ़ा नहीं करूँगा लिखो हिंदी वाले लिखो किसे हमें हल करना है तो यहाँ पे हम हल लिखेंगे यह कुछ भी लिख लो तिकिए मान लीजिए मान लीजिए आज हल करना है इसे तो मेनद करनी पड़ेगी P of X एक से अधिक गात का कोई बहुपद है कोई बहुपद है ठीक है English Medium वाल है जो इस्क्रीन पर दिख रहा बेटा उसे लिख लो English Medium वाल है Hindi Medium वाल है जो मैं लिख रहा हूं उसे लिखो ठीक है Let P of X be any polynomial Let P of X be any polynomial of degree greater than of equal to 1 कितना मैंने लिख दिया ठीक है आगे देखो And let be any real number if P of X is divided by the linear equation X minus A आगे लिखो और मान लीजिए ए कोई वास्तविक संख्या है और मान लीजिए कोई वास्तविक संख्या है वास्तविक मतला वही real number दिखेगा आगे यहाँ पर समझ जाना बस वास्तविक संख्या है ठीक है आगे लिखते चलो आगे कह रहा है कि इंग्लिस में फिर से देखो Then the reminder is P of A ठीक है संख्या है उसके आगे लिखा आपने यदि P of X को रहखिक बहुपद यदि P of X को ये सेस्फल परमिय है ज्यान देना रहखिक बहुपद इससे X-A से विभाजित किया जाता है X-A से विभाजित किया जाता है screenshot ले लो English medium वाले मैं हटा रहा हूँ picture मैं picture हटा रहा हूँ screenshot ले लो जितने English वाले है ठीक है clear विभाजित किया जाता है अगे लिखो so says P of A है अब इमानदारी से बताना कितने बच्चों ने इसे लिखा और कितने लोगों ने नहीं लिखा अगर बेटा सेफ़फल परमिये पढ़ना है तो इसे लिखना जरूरी है screenshot ले लो मैं सामने से हट गया हूँ screenshot ले लो इतना Hindi मीडियम वाले सभी फटा फट screenshot ले लो मैं थोड़ा सा इसे दूर कर देता हूँ zoom out कर दिया मैंने अब देखो आ गया होगा जो कट रहा था लिख रहा हो सभी मंजीत मौर्या लिख नहीं रहा नो बेटा देखो लापरवाही करोगे तो उसके जिम्मेदार तुम खुद होगे हम नहीं अगर पढ़ना है तो लिखो दिखो जरूर लिखो इंगलिस मीडियम वालों को स्क्रीन पे दिखा दिया गया है हिंदी मीडियम वाले दिख सकते हैं चलिए अब आगे क्या करना है ध्यान दीजिए इसको समझने के लिए आप लोग दोनों लेंगवज में लिखोगे हिंदी इंगलिस दोनों में तो पहले मैं हिंदी में लिखवा देता हूँ फिर इंगलिस आप लिखो ये होता ना भाज्य बराबर आजक कुड़ा आगफल धन्सेज ये हिंदी में होता है तिक्क है ना बच्चा समझ में आ रहा है English Medium वाले लिखो Dividend Equal किसे ऐसे लिखेंगे Hindi वाले भी English लिख लेना बेटा ठीक है English वाले Hindi लिखे या न लिखे चलेगा जेकिन Hindi वालों को English सीखना बहुत जरूरी है अगर आगे जाके आप IIT, J वगरा दोगे या कोई भी अच्छा एक्जाम दोगे तो तुम्हें English आनी चाहिए English में Mathematics Word को क्या बोलते हैं ये तुम्हें पता होना चाहिए जैसे बाजी को Dividend बोलते हैं Divider बोलते हैं ये Word तुम्हें जरूर आना चाहिए Question हो सकता है कि हमारी जो pronunciation है बहुत अच्छी ना हो कुछ लिखा और है बोल मैं कुछ और रहा हूँ लेकिन होता है ही है तही पढ़ रहा हूँ ना मैं ये reminder ये आपका सेसपल परमिये का मुख्य सूत्र है किरन यादो आसी से दुबंसी पवन, मंजीत, गुलसन A.G. Army सबको समझ में आ रहा बच्चा तो कलास को लाइक भी करते चलो ना यार अब लाइक करने माले का तुमारे पढ़ोसी आएंगे बढ़ तो तुम ही रहो लाइक भी तो तुम ही करोगे ना चलो clear? कितना लिख लिजिए screen side ले लिजिए फिर हम चलते हैं step by step आगे बढ़ते है कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए किसी को कोई समस्या है तो बता देना बिल्कुल निसंग कोच बिल्कुल बता देना चलो ओके ठीक है clear तो इतना आप लोग लिख लिए तो मैं इसको मिटाता हूँ अब यहां से नीचे दिख रहा है क्या कि नीचे बहुत कम दिख रहा है अगर मैं jumei vikt कर देता हूँ तो दिखेगा क्या मुझे यहां पर तीन-Cáre line लिखना होगा तो मुझे लग रहा कि नहीं दिखेगा उतना श которых क्या कि लेुए मुझे मिटाना पड़ेगा में उपर मिटा रहा हूं पहले ही मैं उपर मिटा रहा हूं अच्क्रीन साट ले लो जल्दी ऐसे रिंस आट ले लो मैं इरेज करने चल रहा हूं कि जलिए कि के आधा हम यही अधा आपका कुछ चीजें हल करनी हूँ तो मैं दुबारा इंगलिफ नहीं लिखूंगा या हिंदी नहीं लिखूंगा ठीक है चलो इसे उपर लिख लो स्क्रीन साट ले लो आप लोग इसका मैं इसी चीज़ को उपर लिख रहा हूँ फिर इसको मिटा दूँगा लेकिन मैं लिखूंग क्यों इसको मैं खोटा फलिक लेता हूं चलो भाज्यय बराबर बहां ओ गया चलिए अभी हमने जो लेट किया था माना था आपने देखा है तो माना था let p of x is any polynomial of degree greater than of equal to 1 हमने माना था कि p of x एक घाट से अधिक का एक बहुपद है माना था ना भाया देखो तो अब इसकी जगा पे आप लिखोगे p of x या लिखोगे p of x और ये x minus a से डिवाइड हो रहा है ऐसा माना गया था जिसका question बच रहा था कि वह आफ x और कह रहा था कि इसमें reminder क्या है भईया reminder क्वार लिख दो अभी तो कुछ इसमें दिया है नहीं केवल ये दिया था और इसको माना था मैंने ये तो दिया नहीं था इसके बारे में तो कहीं कोई चर्चा है नहीं यानि हमें जो पता था वो क्या था यह काठी माना था बस अब आगे इसमें जो बात है वो समझने वाली है आगे क्या है समझने वाली बात है अभी आपने हिंदी में क्या लिखा पहले पढ़ो अबी बच्चे पढ़ो अभी जो माना लिखवाया था पढ़ के मुझे सुनाओ क्या लिखा था देखो बच्चे अगर पढ़ोगे नहीं तो ये समझ में आयगा नहीं ये सेसफल पर्मिय है अच्छे-च्छे को नहीं समझ में आता मुझे भी पहली बार नहीं आया था एक्स माइनस ए से क्या होता है विभाजित किया जाता है इससे विभाजित किया जाता का मतलब यह है कि बेटा यह भाजक है यह क्या है दिवाईजर है तो सेसफल पी आफ ए बचता है क्या बचता है पी आफ ए बचता है जब इससे एक्स माइनस ए से विभाजित किया जाता है सबसे पहले P आफ X एक से अधिक घात का कोई बहुपत माना गया था ठीक है तो जहाँ जहाँ X है वहाँ वहाँ आप A रखोगे ठीक है जहाँ जहाँ पर X है वहाँ वहाँ पर क्या रखोगे बिटा A रखोगे रखोगे रख लो जहाँ पर A माइनस A यहाँ पर q of a यहाँ पर r देखो r की जगह पर क्या रखोगे कुछ नहीं रखोगे r का मतलब reminder अब यहाँ पर देखना यह 0 वही ए से a 0 q of x into a than r यहाँ से अगर आप देखो तो p of a equal r के बराबर है किसके बराबर है r के अब यहाँ से समझ में आया कुछ आपको की नहीं अभी यहाँ से आपको कुछ ना समझ में आयेगा जब इसके example होंगे तब समझ में आयेगा ठीक है उदाहरण जब देखोगे तब समझ में आयेगा बिलकुल परिसान नहीं होना अगर समझ में नहीं आया तो पिसाल यादो क्या बात कर रहो भई साप साप लिख दे रहा हूँ मनोज किरन, परदीब कहान से देखिए समझिए अगर आपको 2% भी आया न यकीन मानू आने लगेगा अभी टेंसन मतले न बस बिलकुल आएगा पूरा आएगा सब आएगा यादा अब थोड़ा जगा जादा हो गई न इतना लिख लिए स्क्रीन साट ले लो जल्दी से स्क्रीन साट ले लो मिटा रहा हूँ चलो हो गया इतना अब एक उदाहरण के माध्यम से अगर समझेंगे तो आएगा एक उदाहरण के माध्यम से समझेंगे तो आएगा, इसका मतलब क्या है थोड़ा सा structure बगल में बना लो बगल में structure बना लो इधर दिख रहा है न इसका मतलब यह है बच्चा, कि इसे P of X को X minus A से विभाजित किया जाता है तो Q of X भागफल जाता है नीचवाहियां आके जो आर फेसकाल बच्चता है इसका यही मतलब है पूरा पस समझ में आ रहा ना भाई अभी साल अंसी का सरोज समझ में आ रहा है अंकीत आरा समझ में आप लोग कलास को लाइक करते चलो फटाफट फटाफट लाइक करते चलो बिल्कुल देर ना करो और कमेंट करके बताओ आया तब को समझ में आया ना बाबू ठीक है इसके मिटा देता हूँ अब एक उधारण देखो तब समझ में आएगा अब एक उधारण देखो बिना एक्जामपल के समझ में नहीं आता है अभी इस टाइब के काफी questions होंगे इसी पर आधारित तो आपका ये सब फंडा clear हो जाएगा एकदम मैं आपको सच बताऊँ जब हमने पढ़ा था ना इंत में पहली बार तो दो तीन बार ये मुझे खुद नहीं समझ में आया था कि ये क्या है और इसमें क्या किया जा रहा है इस कलास का टाइम हर दिन साम को साथ बज़े होता है इसमें जो ये लिखा गया है ये दूसरी कलास की information थी जो कि यहाँ पर mistake थी मैं इसको update कर देता हूँ ये लो ठीक है daily कलास साम साथ बज़े होती है देखिए सामझ में आएगा सन्यक को समझ में आगया उसको समझ में आएगा जो बहुत दिल और दिमाग से समझाओगा जो हलके में ले रहा था ये बहुपद का वो नहीं है जो तुम अभी तak खेलते आये हो यह खेलने वाला नहीं है, यह सीखने वाला पढ़ने वाला है यह संख्या पद्धती नंबर सिर्टम नहीं है इसमें थोड़ा दिमाग लगेगा, चलो अब एक एक एक्जामपल देखो एक्जामपल में क्या कह रहा बेटा एक्जामपल में यह कह रहा है लिखो x का cube minus 3x का square minus x plus 5 यह divided by x plus 1 यह अगर यह सिति दी गई है तो आपको क्या करना इसमें reminder theorem लगानी है देखो समझो अगर reminder theorem ना लगाओगे अगर reminder theorem ना लगाओगे तो क्या होगा पता है ना लगाओ तब भी तब तुम्हें यह करना होगा ऐसे तंबा सा ऐसे करोगे यहाँ बीच में यह पूरा बढ़का लिखोगे यहाँ पर यह प्लस वन लिखोगे और यह परक्रिया बहुत बड़ी हो जाती है यह परक्रिया बहुत लंबी हो जाती है अगर आप सेस्फल परमिये का परियोग नहीं करते हो तो आपको यह करना होगा सेस्फल परमिये का परियोग करते हो तो यह नहीं करना होगा और वह परक्रिया आसान रहेगी मनीज कुमार साइन्स का पीडियप मिलेगा बेटा मिलेगा पीवियार स्टडी टेलिकराम चैनल पे मिलेगा जरूर मिलेगा बन गया सब बस चेक हो रहा है एक दो दिन की प्रक्रिया है फाइल आपकी चेक हो रही है कि उसमें कोई गड़बड़ी तो नहीं है आज ही हो सकता मिल जाएगा चैन्सन मतलेना मिल जाएगा और ये कलास पीवियार स्टडी चैनल नंबर तीन पे चल रही ना आपको पता है यहीं पे चलती है रोज यहीं पे यहीं पे चलती है चलो देको हाँ क्या करना है दिख लिया ना अब हमें इसे रिमेंडर थेवरम से हल करना है दिखो सेस्पल पर मिये से पाई रिमेंडर थेवरम हिंदी मीडियमा ले लिख लो सेस्पल पर मिये से पाई रिमेंडर थेवरम दिखो बच्चा X PLUS 1 है न X PLUS 1 को क्या करेंगे 0 के बराबर करेंगे क्योकि यह क्या है भाजक है दिखो X PLUS 1 equal 0 यहाँ से X COMMAND minus 1 आएगा कितना आएगा minus 1 आएगा और अब आप क्या करोगे जहाँ जहाँ पर X है बटा वहाँ वहाँ पर minus 1 रख दोगे जैसे अभी जैसे अभी इसमें हुआ नहीं था A रखा गया था reminder theorem का जब सूत्र बना था तो जहाँ जहाँ पर X था चरपद था वहाँ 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 पर मैंने एक संख्या जो माना था A उसे रखा था तो किवल 6 फल बचा था ना बचा था ना तो वह ऐसे करोगे ठीक है तो आपका यह क्या हो जाएगा इसे अगर P of X के बराबर मान लो कि मान लेना ऐसे कि यह P of X के बराबर है अब देखो विटा क्यों हो जाएगा आपका P of X बराबर minus 1 का क्यूब minus 1 और plus का 5 इनको हल कर लो कितना आएगा मैं सीखने से कोई रोक नहीं सकता आपको अगर आपने दिल लगा के पढ़ातों दिल पढ़ाई में और कहीं नहीं पढ़ने के लिए बोल रहा हूँ पढ़ाई में लगाओ चलो देखो इदर 1 का कितना बार भी क्यूब करोगे वह नहीं रहेगा मैंने एक फंडा आपको बताया था पछले कि अगर इसकी घात विसम है तो answer minus में आता है अगर sum है तो answer plus में आता है ठीक है तो घात minus विसम है इसलिए answer minus में आएगा minus 1 और ये देखो बिटा ये minus 1 का square क्या हो जाएगा plus 1 हो जाएगा 3 में गुड़ा करोगे तो ये 3 ही रहेगा और minus का 1 plus का 5 plus का plus में जुड़ जाएगा बच्चा plus का plus में जुड़ जाएगा करके देखो 2 आएगा लगबग मुझे लग रहा है मेरा कुछ गड़बड जा रहेगा नहीं न एक चीज आउर देखो पांच जो था किस में था पांच जो था minus में था कि plus में था वही कहां गया ये एक मिनट रुके रहो minus 1 का cube हो गया इसकी जगा पे minus 3 और ये minus 1 का square ये तो 3 ही हो गया तो ठीक है ये minus 1 ध्यान देना sorry sorry एक मिनट एक मिनट इस यक्स की जगा पे बच्चा minus 1 रखेंगे बाबू ठीक है ध्यान देना यहाँ पे थोड़ा सा समझना ये तीन तक तो ठीक है इस minus को ऐसे लगाओगे और यक्स की जगा पे minus 1 रखना ऐसे और फिर ये plus 5 होगा ठीक है यहाँ पर भी सुधार लो अपना थोड़ा सा यहाँ पर भी अपना थोड़ा सा सुधार लो भाईया ये ठीक है तो ये plus हो जाएगा बेटा अगली लाइन में समझना तो ये plus हो जाएगा और ये भी एड होगा बच्चा नीचे दिख रहा है ना नहीं दिख रहा आगे हल कर लो यहां पर समझो यह जुड़ेगा माइनस का फॉर आएगा तो बेटा यह माइनस का फॉर प्लस का सिक्स पराबर फाइनल में दो आएगा क्या आएगा दो आएगा और यही अंसर होगा आसीज गुड़ा पिसाल मनीज मंजीद नान बाबू सबको समझ में आ रहा है यह बताओ क्या बफरिंग हो रही है क्या बोलो क्लास अच्छे से चल तो रही है न अगर कोई दिक्कत है तो बता दीजिए कि हमें परिसानी हो रही है अर्जुन जैसवाल समझ म्यारा भईयं जैसवाल जी देखिये मैं सामने से हडता रहता हूँ आता रहता हूं लुकता छुपता रहता हूँ जिससे कि आपको clear दिख सके आपको clear दिखे, इसलिए मैं इदर छुप जाता हूं कहीं उदर छुप जाता हूं कि आपको स्क्रीन दिखती रहे सभी बच्चे जल्दी से एक बार जोर से बोलो मुझे समझ में आया जल्दी से बोलो जोर से कि हाँ आ गया फटा पट बोलो हर एक बच्चा हाँ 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 बोलेगा यास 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 बैब बोलता कहा है नहीं मूह में दही जमा के बैठा हाँ बैब बोलो मैं पानी पी लेता हूँ फिर इसी दम पे reminder theorem complete हो गया इसका example भी हो गया बैटा अब कुद पड़ो exercise में exercise में कुद पड़ो अफटाफट चलो अभी हाहा बोलेगा कि वाहाँ बोलो जैसे से त्वे ने उसे सी arm बोलते है त्वे तु अलग चीज़ है गाउं में आता देखे कुटा की जिता बड़ा होता इत्ता बड़ा साम होती ना दूपर मुह करके वहा वहा बोलता है ना पहले हम लोग उससे बहुत डरते दूद नहीं पीते थे ना महमी लोग डर बाती थी पी ले नहीं तो आई जाएगा घरना ले जाएगा तब को आगया चलो ठीक है बहुत अच्छे बच्चे बेरी गुड चलिए तो आब वो किताब खोल लो आप लो इक्सर साइज 2.3 इक्सर साइज 2.3 खोल लो चल दी से किताब खोल लो फट आफट रोहित और जो भी हमारे घंवानित माडरेटर जी जुड़े हुए है मानीटर बनके उनसे निबेदन है कि किसी भी बच्चे को बलाक नहीं करेंगी पर्मानेंट ठीक है क्योंकि सब बच्चे अपने हैं जो भी कमेंट कर रहें उन्हें करने दो कुछ भी करें लेकिन हाँ गाली वाली नहीं देना भाईया तो चलिए एकसर साइज ओपन करिए इकसर साइज 2.3 चैप्टर 2.3 क्यूट बवाय आदित्ते कब अच्चा तुम सच में क्यूट हो का हुँ हम से ज़्यादा क्यूट हो क्या तुम देखो सिवम क्यूट नहीं लगाया अपने नाम में तुम क्यूट बवाय लगायो बसे एक बात बताए ना तो कोई चीज होता है ना उसे बताने की जरूरत नहीं पड़ती है जैसे मैं हूँ ना देखो इधर प्रफना वली 2.3 अब समझो इधर साइड में क्विश्चन नमबर फास्ट मज़ा आ रही ने थोड़ा थोड़ा क्विश्चन नमबर फास्ट देखो क्या कह रहा है पहले किताब लेके आता हूं मैं तब किताब लेके आऊं तब रुख जाओ किताब खोलो सभी एंसी आर्टी की एक मिनट भाईया गिरना नहीं नहीं दात वहाँ तुट जाएगा यहाँ पर जरीना साख्या मुहमद मेंताज रजा लोग रजा लिखते हैं कभी कभी में राजा पढ़ लेता हूं तो यह नराज हो जाते हैं कि तू पॉइंट थी खोलो सभी सभी बच्चे टू पॉइंट थी खोलो देखो बच्चा यह पेज नंबर है फोटी सेवन जो बुक लिया है एक्सरसाइज 2.3 है पेज नंबर फोटी सेवन एंसी ए आर्टी अगर लिये हो तब सरकारी वाली एंसी आर्टी जो सेंटरल लेबल की होती है यह जो सीबेसी वाला बच्चा है उसके में मिलेगा सेम टू सेम चलो कहरा कि एक्स का क्यूब प्लस एक्स का क्यूब प्लस 3 एक्स का स्कॉयर और प्लस 3 एक्स एंड प्लस 1 को निम्न लिखित से भाग देने पर सेस्फल ग्याद कीजिए निम्न लिखित से भाग देने पर सेस्फल ग्याद कीजिए अच्छा यह बताओ इसमें से कितने बच्चों के किताब में पेज नंबर 47 पर यह दिया है बेटा जल्दी से बताओ तो गो जनके में नहीं दिया उब परेशान नहीं होंगे अपना वो रेख बोलता है इसे भाई बहुपद आप खोलो कहीं भी दिया होगा आगे पीछे उपर नीचे दिख जायेगा कहीं भी दिया होगा खोजलो मिल जाएगा तो जो NCRT वाला बच्चा है की सुन लो और यहाँ पे यहाँ पढ़ाने से जादा समझाना पड़ता है बहुत से बच्च वे confusion में रहते हैं गुरु जी मेरे तो भारती भावन है मेरे तो बाला जी है मेरे तो नगीन है मेरे लच्चमी परकासन है अरे फलाना धमा का बहुत सारा परकासन है पिटा सबके दादा NCRT है समझ रहो ना सबके दादा NCRT है आप देखे हो ना एक फैमिली में कई लोग होते हैं चाचा होते हैं पापा होते हैं आपके भाई बैन होते हैं लेकिन एक बाबा जी होते हैं दादा वे एक कुबरी मारते हैं न तो आपके पापा कोई मार सकते हैं समझे रहो वो क्योंकि सब किसे बड़े होते हैं सबसे बुजर्ग होते हैं लोग उनकी बातों को मानते हैं सम्मान करते हैं उसी तरह से यह NCRT ह NCRT जो है न सबका दादा यह इसलिए आपको इसी को फालो करना है और किसी को नहीं NCRT फालो करना है क्योंकि मेन यही है आप देखो कि किताबों में लिखा रहता ना NCRT पाठेकरम पर आधारित लिखा रहता ना NCRT पाठेकरम पर आधारित चाहे कोई भी किताब हो तो सब के जननी यही है इसलिए आप यह मत कहना कि मेरी किताब में नहीं मिल रहा है हम तो यह को पढ़बे न करेंगे पता नहीं कहां पढ़ा रहे हैं चलो कुश्चन सुनो एक्स का क्यूब प्लस थ्री एक्स का स्कॉयर माइनस थ्री एक्स प्लस वन को वन को लिखित से भाग देने पर सेजफल ग्याद कीजिए इंग्लिस मेडियम में कुछ ऐसे लिखा होगा जहां तक मैं कलपना कर रहा हूं कि फाइंडर रिमाइंडर पाइडिवाइडिंग खलंका एंडमंका हूं कलो हिंदी में देखो कि अब मैं पूरा कुश्चन नहीं लिखूंगा केवल मतलब की बात लिखूंगा इतना मुझे करना है कि देखो बच्चा इसका पहला पार्ट जिससे भाग देना है एक्स प्लस वन है ना यानि हमें इसमें भाग देना किस से एक्स प्लस वन से मतलब आई से करना आई से ये करना है ठीक है समझ रहे हो ना समझ रहे हो ना आप लो तो ऐसे हमें क्या करना इसको करना है तेकिन अगर हम सोचो की ये Dcemander theorem ना लगाएं पिटा अगर reminder theorem ना लगाएंगे न बहुत लंबी कहानी हो जाएगी यह बहुत बढ़ा भाग हो जाएगा फिर आएगा तो ऐसे भी लेकिन बहुत कथिन हो जाएगा इसलिए हम क्या करेंगे सेजफल पर मिये इसमें लाके ड़केल देंगे दिखो दिखो दिया है दिया है वैसे दिया तो है फिलहाल यह ठीक है लेकिन इसको यहां लिखो माना यहां माना लिखो तो ज्यादा अच्छा रहेगा इंग्लिस मीडियम वाले लिख लेंगे let's let's p of x equal x का cube plus 3x का square minus 3x plus 1 इसको पूरा लिख लेंगे p of x के बराबर इसको हम मान लेंगे ठीक है ठीक है clear ओके चलो अब क्या करोगे जो को बेटा जो यह दिया है इसे q of x बोलते है एक क्वासियंट है क्वासियंट नहीं है सच्छा वो डिवाइजर है इसको पहला मान दे इसको दूसरा ठीक है एक्स प्लस वन है अब नीचे लिखोगे सेस्फल पर्मिये से इंग्लिस मीडियम वाला बचवा लिखेगाfy remainder theorem अब बाये दुइनों अंगरेजी Hindi न ही लिख पाएंगे हम इंग्लिस मीडियम वाला लिख देगा बायी remainder theorem remainder theorem अभी पढ़ाया हूं तुम सब को पता है X plus 1 equal 0 X equal minus 1 तो देखो बेटा यही मान तुम्हें रख देना ले जाके बस सभी फटा फट लेके चलो ढखेल के रख दो उसी में जो दिया है किताब देखो NCRTL लिया हो न सभी इसमें देखो बहुत सारे एक्जामपल भी ऐसे तुम्हें मिल जाएंगे चलो इधर जगा दिख रही है क्या देखो भाईया मेरे में नीचे जगा नहीं इस वज़ा से मैं इधर साइड में हल करूँगा साइड में यहां मैं थोड़ा अपना जगा बना ले रहा हूं सकेते में समधियान लो चलो समझो जहां जहां पर यक्स है वहां पे तुम्हें माइनस वण रखना है और जो मान आएगा वही अंसर होगा देखिए अंसिका का आ आ गया आसीस का आ गया अनन्या रीशू समका का आ गया न अच्छा तोहना है वा पड़त बाव ही काई देना है पड़ा तो के काई के अउबो न करे कब हो देखो इधर समझो यही से मैं रख लेता हूँ चलो माइनस वन का क्यूब हो जायागा प्लस ठ्री और ये माइनस वन का स्क्वायर और ये माइनस वन दिख रहा है बाहर जा रहा है एक मिनट देखने दो प्रीव्यू कहां तक दिख रहा है ने पता चले पहरे निकल रहा है यक्स की जगापे माइनस वन रखना है बस बस यही तक तो था प्लस का वन है देखिये रिमाइंडर थेओरम लगाने से ये चीज़ें आसान हो जाती है ना बड़ा भाग नहीं करना पड़ता है समझ रहो ना जैसे कोरोना आगया तो साधी भी आहासान हो गया लोगों का जहां पहले दू-तीन सो बराती लेके जाते थे घराती बराती परिसान होते थे राद में लड़ाई जगड़ा भी करते थे साथियों तोडवा देते थे कौरोना चचाए बोले 50 जाएंगे पर बीस जाएंगे फेले 50 है अब देखो करोना जाने के बाद है कौरों सकिस्ञ ठीज जिखा दिया है कि ऐसे अनलाइन सब काम होगे अदिकां सापी अब खुलने के बाद भी कोरोना जाने के बाद भी कमपनिया घर से काम करवा रही वर्क फ्राम होम और जो गारजियन बचवा को अपने मोबाइल नहीं देते थे कहते थे नहीं मुबाइल ले बचवा बिगड़ जए अगर इसकूल में मुबाइल लेके गया बचवा भरम खाता था कुरोण चचा आ गये सकूल मुबाइल में आ गया खर वाले बच्चों को नई नई मुबाइल ला के देनी लगए बच्चे खुश ओ गए पहले गेम खेलेंगे पढ़ेंगे बाद में तो फिर सारी चीज़ें बदल गई न अच्छा है अब कोरोना जाने के बाद भी लोग आनलाइन पढ़ाई करेंगे अधिकांस काम घर से होंगे और एक जो दूसरा एक्जमपल बताया कौन था था वो भी वैसे ही होगा इसको हल कर लो माइनस वन आजाएगा अब इसको बताना थोड़ी यह कैसे आया है यह आपका तीन हो जाएगा और यह आपका तीन हो जाएगा यह वन हो जाएगा इनको सबको जोड़ो भाईया देखो तो तीन तीन छे जाएगा कहां गलत हो रहा है कहीं कि मुझे लग रहा है कहीं गलत हो रहा है पहले यह मिलाओ तो सही है पीच में प्लस है माइनस है फिर प्लस है ठीक है मिलाओ एक तरफ से तो भाई कहीं गलत हो रहा है मिस्टेक जा पहुंग रखाहे कहीं है इसके पहले देखो प्लस था क्या एक मिन轉 किताब में देखने तो सॉरी ये प्लस है ये अ ये ये प्लस में था मैंने माइनर Presents गटा इस वजह से जा रहा था करवड़ सभी प्लस था सभी तो यह भी क्या हो जाएगा यह प्लस हो जाएगा यह प्लस माइनस देखो बेटा यह माइनस हो जाएगा ठीक है अब यह प्लस का 3 माइनस का 3 प्लस का 1 माइनस का 1 सब छुट्टी हो गई 0 आगया किया अंसर हो गया क्या हो गया अंसर हो गया लिखलो फटअफट लिखलो लिखलो जल्दी से लेकिन उन बचवा के लिए कुरोना गड़बढ है जो आपलाइन क्लास में जाता था तुबेरे उठके वैसे चाहए कवो न नहाए बढ़ियां भले न नहाता था हाथ में पानी लगा के बाल गीला करके मुँँ में पवडर क्रीम लगा के अच्छा मेकप करके जाता था कुछ देखता था कुछ दिखाता था उसके लिए तो गड़ बढ़े कि तो पढ़ाई आफ लाइने में होता है आफ लाइन में नहीं को पढ़ाई कौरी होगी कालमाई जा ने है न अगर रियल में पढ़ना है कहीं भी एक जगह आ northern पढ़ना शुरू आफ-लाइन जाने से कोई मतलब रही लेकिन पढ़ो यह नहीं कि आज ही या कल हुआ परसों हुआ एक जगह पढ़ो कहीं भी पढ़ो अच्छे से पढ़ो बढ़ता है आप ऐसे समझे लो आन-लाइन में क्या है आफ-लाइन में यह कुश्चन तुम एक बार देखते न जुबा क्या जितनी बार देखो ना कहीं नहीं जाने वला ना यह तो यह फायदा है कि नहीं आप लाइन में गुरुजी दुबारा नहीं बताते थे लड़का